इरान के राज़्टपती इब्राहिम रईसी की रविवार को हेलिकॉप्टर क्रैश में मौत हो गई उनके साथ इस दुरगटना में इरान के विदेश मंत्री होसेन अमेर अब्दुलियान की मौत हो गई रैसी की मौत पर दुर्या भर के लोग दो दढ़ों में बटे हैं कुछ लोग उनके मौत पर जश्च मना रहें तो कुछ उनकी मौत को संदिक्ध मान रहे हैं उनकी मौत के पीछे इस्राइल का हात माना जा रहा है रैसी की मौत के पीछे इसराइल का हाथ कहे जाने के बाद रूस भी इस मामले में खुल कर सामने आ गया है क्योंकि रूस अमेरिका के बीच चल रहा तनाओ किसी से चिपा नहीं है यही वज़ाए कि कुछ लोगों का मानना है कि अगर इसके पीछे इसराइल का हाथ है तो कहीं न कहीं इसमें अमेरिका की भी भूमिका है क्योंकि अमेरिका और इरान की भी पुरानी दुश्मनी है रूसी राज़पती ब्लादिमिर पुतिन ने कहा है कि जिस हेलिकॉप्टर दुर्गटना में इरानी राश्टपती इब्राहिम रईसी और अन्यधिकारी मारे गए हैं उस दुर्गटना की जाँच में इरान की मदद करने के लिए रूस तयार है पुतिन ने संसत के निचले सदन के अध्यक्ष के साथ एक बैठक में कहा कि यदि हमारे सायोग्यों को इसकी जरूरत है तो हम इस दुर्गटना के कारों की जाँच के लिए उन्हें विशेस सहायता प्रदान करने के लिए तयार है इसी दौरान उन्होंने रैसी के अंतिम संसकार में शामिल होने के लिए इरान की अपनी यात्रा से पहले बैठक में रैसी की मौत को बड़ी खशती बताया पुतिन ने कहा कि वो वास्तों में एक विश्वस्नी और आत्मविश्वास से लबरेज व्यक्ती थे जो हमेशा अपने देश के राष्ट्रे हितों के लिए काम करते थे पुतिन ने कहा कि वो अपने शब्दों के पक्ये बखती थे और उनके साथ काम करना खुशी की बात थी हाला कि पुतिन ने प्रतिग्या की कि रूस इरान के साथ अपना सहयोग जारी रखने के लिए तयार है क्योंकि दोनों देशों ने रईसी के दोर में भी एक दूसरे का सहयोग किया था उन्होंने कहा कि हम अपनी तरफ से रूसी इरानी संबंदों को इसी तरह जारी रखने की पूरी कोशिश करेंगे आपको बता दे कि पुतिन और रईसी की अंतिम बैठक साथ दिसंबर 2023 को रूस में हुई थी इससे पहले उन्होंने एक आउनलाइन ब्रिक्स शिकर सम्मेलन में भाग लिया था सितंबर 2022 में समरकंद में शंगाई सहयोग संगठन S.C.O. शिकर सम्मेलन के मौके पर दोनों राश्टपतियों ने कहा था कि उनके देशों के बीच सभी ख्षत्रों से सक्रिय रूप से सहयोग हो रहा है दोनों निताओं के बीच फोन पर आखरी बार 16 अप्रिल को बाचीत हुई थी आपको बता दे कि रैसी का हैलिकॉप्टर 19 मई को इरान के पुर्वी अजरबेजान प्रांथ में दुरगटना ग्रस्त हो गया इसमें इरान के शिर्स राजने हुसेन अमीर अब्दुलाहियन पुर्वी अजरबेजान के गवर्नर मालिक रहमती सहीत राष्टपती के सुरक्षा से जुड़े लोग भी विमान में श्रामिल थे दुरगटना में पांच यात्रियों और चालक दल के तीन लोगों की मौत हो गई हाला कि दुरगटना के कारों की जाँच के लिए एक जाँच पैनल गठिप किया गया था फिलाल रहिसी की जगा उप राष्टपती मुखबर इरान के कारेवाहक राष्टपती बने हैं 23 जून को राष्टपती का चुना होता है इसके बाद अगले राष्टपती का चुना होगा